राजस्थान में भी हुआ, यूपी में भी कई शहरों में पहले हुआ है। जिस तरह की सियासत हुई, बच्चों की मौत पर इस सियासत पे क्या कहेंगे?
देखिए, देश के नेता एक दूसरे पे दोषारोपण लगाते हैं, उस सरकार में इतनी मौत हुई, हमारे में कम हुई। ये जिम्मेदारी देश की सरकार की है कि सभी स्टेटों के सीएम को बुला करके समय रहते उनको कि कितना दवा के लिए पैसा चाहिए, ये व्यवस्था आपके यहाँ अगर ये स्थिति पैदा है तो इसकी व्यवस्था कराई जाए। इस पे चर्चा करने की फुर्सत किसी ना तो प्रधानमंत्री को है, ना गृह मंत्री को है, ना स्वास्थ्य मंत्री को है। खाली बस उंगली उठाई जा रही है। इसके जिम्मेदार प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार दोनों है।
बात करें राजस्थान में तो कांग्रेस की सरकार है और कांग्रेस आरोप लगा रही है कि एनआरसी के मुद्दे को दबाने के लिए ये हमारे यहाँ के बच्चों की मौतों के आंकड़े को ऊपर लाया जा रहा है, इस तरीके की चीज़ें चल रही हैं।
देखिए, मोदी जी कांग्रेस के खिलाफ बोलते हैं, कांग्रेस भाजपा के खिलाफ बोलती है। इन लोगों के पास देश में बेरोजगारी 90 परसेंट आज का नौजवान बेरोजगार है।
पीछे से मोबाइल निकालो
बेरोजगारी कैसे दूर हो, इस पे चर्चा करने के लिए इन लोगों के पास फुर्सत नहीं है। देश में महंगाई बढ़ रही है, इस पे चर्चा करने के लिए इनके पास समय नहीं है। देश में अच्छी शिक्षा कैसे लागू हो, इस पे चर्चा करने के लिए इनके पास समय नहीं है। देश आर्थिक तंगी से गुजर रहा है, इस पे चर्चा करने के लिए फुर्सत नहीं है। आज देश में जो बेरोजगारी का आलम हो रहा है, आज देश की जीडीपी दो हज़ार चौदह के पहले आठ दशमलव दो परसेंट थी, आज गिर के आ गई चार परसेंट।
ऊपर करो।
ये कैसे उठे इस पे चिंता नहीं। नौजवान को रोजगार कैसे मिले इस पे चिंता नहीं है। बस ये दोनों चित्तू कांता हैं, <laughs> एक कहावत है।
पाकिस्तान में पाक,
एक मिनट, सीए को लेके क्या आ, आपकी प्रतिक्रिया? आप राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं।
देखिए, मैं आपको बता दूं, आपके बनारस में हजारों ऐसे परिवार हैं आज भी जिनके पास रहने के लिए ना जमीन है ना घर है। वो दिन भर रोजी रोटी कमाते हैं और दिन शाम को खाते हैं। कहाँ से कोई सबूत देगा? पंद्रह करोड़ से ज़्यादा लोग घुमंतु जातियां हैं जो आज़ादी के पहले से यहाँ अपना जीवन यापन करती हैं, वो कौन सा प्रमाण पत्र देंगे? ये पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, अफगानिस्तान से लोग आएंगे तो गृह मंत्री जी उनको प्रमाण पत्र देंगे, लेकिन भारत में जिनके पास सबूत नहीं होगा उसको ये देश से निकालेंगे। पहले तो अमित शाह जी और मोदी जी ये लोग साबित करें कि हम भारत के रहने वाले हैं, तब हम लोगों से ये मांगें। पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक भारत का मूल निवासी है, ये पहले साबुत पेश करें कि हम लोग यहाँ के निवासी हैं, हम लोग क्या निकालेंगे ये? ये सिर्फ ड्रामा है, लोगों का ध्यान महँगाई पे न जाए, बेरोजगारी पे न जाए, शिक्षा पे न जाए, दवाई पे न जाए, इससे भटकाने के लिए तरह तरह के ड्रामे शुरू कर रहे हैं।
ज़्यादा मतलब जो भी विरोध हुए इस प्रदेश के अंदर या देश के अंदर मतलब एक वर्ग विशेष को ज़्यादा डरा हुआ है, क्या लगता है कि सही में?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी मुसलमानों के ऊपर राजनीति करती है, हिंदू मुसलमान करके, हिंदू को इकट्ठा करके सिर्फ वोट लेने की इनकी पॉलिसी है और कुछ नहीं है। और जब तक देश में संविधान रहेगा तब तक ये कुछ नहीं कर सकते, सब कुछ संविधान से चल रहा है। ये सिर्फ डरवा रहे हैं, मुसलमान को नहीं डरवा रहे हैं, हिंदू को बेवकूफ़ बना रहे हैं और वो वोट लेने की साजिश हो रही है और कुछ नहीं है उसमें।
प्रियंका गांधी लगातार बीजेपी पे हमलावर हैं, इस नए रूप देखने को मिल रहा है उनका, लगातार यूपी में पीड़ितों के घर भी जा रही हैं और भगवा करके एक शब्द उन्होंने मुख्यमंत्री जी के लिए कहा था।
देखिए, ये प्रियंका जी का मामला है। मैं फिर कह रहा हूँ कि कांग्रेस भाजपा को दोषी देती है और भाजपा कांग्रेस को, ये दोनों एक ही हैं। चाहे आज भाजपा की सरकार है ना, जितने भाजपा में हैं, कल कांग्रेस की सरकार बनने को होगी तो छोड़ के भाजपा कांग्रेस में चले जाएँगे।